आज बनाने जा रही हूँ mushroom galouti kabab. बहुत सारे तरीका होता है ये बनाने का, सभी अच्छा है। मैं जैसे बनाती हूँ, अगर वो आपने बना लिया तो जो नॉनवेज खाता है उसे भी पता नहीं चलेगा कि ये mushroom galouti है। जो जो मसाला मैं यूज़ कर रही हूँ, आप कोशिश कीजिएगा वही मसाला आप यूज़ करें। हाफ टी स्पून केवड़ा वाटर हो सके तो इसे ज़रूर डालिए, इससे कबाब का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। आप देख रहे होंगे अब तक मैंने यहाँ पे घी या तो तेल का इस्तेमाल नहीं किया।
पैन में वन टीस्पून देसी घी का डालिए। ऑयल का इस्तेमाल आप कर सकते हो, लेकिन जो टेस्ट चाहिए वो टेस्ट नहीं आएगा। मीडियम हीट में सात से आठ मिनट तक इसे भूनना पड़ेगा। तब तक भूनिए जब तक इसका डो लाइक कंसिस्टेंसी आ ना जाए। galouti का शेप देते वक्त हाथ में ज़रूर पानी लगाइए तो ये चिपकेगा नहीं। और एक बात, शेप देने से पहले ये मिश्रण पूरा ठंडा होना चाहिए। यहाँ जो काजू और किशमिश का स्टफिंग जा रहा है ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। ये कबाब बनाने के लिए कोटिंग का कोई ज़रूरत नहीं है।
ये मशरूम गलावट नॉनवेज से कम नहीं। आप अगर एक बार खाते हैं तो बार बार खाने का मन होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।